Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, अभी हम डिस्कस करेंगे six class maths periodic test first का एक Question Paper. ये लास्ट ईयर 2022 टू 23 का पेपर है फॉर Kendriya Vidyalaya स्टूडेंट्स। तो सबसे पहले है सेक्शन ए, इसमें सेवन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं। First is the greatest of the numbers. In numbers में से कौन सा नंबर ग्रेटेस्ट है? नंबर्स हैं 123, 27, 650, 2342 एंड 40,000। तो ये टू डिजिट नंबर है, ये दोनों थ्री डिजिट नंबर्स हैं। इसमें फोर डिजिट्स हैं और 40,000 में फाइव डिजिट्स हैं। जिसमें सबसे ज़्यादा डिजिट्स होती है वही नंबर ग्रेटेस्ट होता है। तो ग्रेटेस्ट है यहाँ पर 40,000। A option is correct. Next is the successor of 27 is. 27 का सक्सेसर क्या है? सक्सेसर मतलब उसके नेक्स्ट नंबर कौन सा होगा, और सक्सेसर फाइंड आउट करने के लिए हम प्लस करते हैं 1। So 27 plus 1 is 28। D option is correct. Next is which of the following numbers is not a factor of 36। इनमें से कौन सा नंबर 36 का एक फैक्टर नहीं है, यानी कि कौन सा नंबर 36 को कंप्लीटली डिवाइड नहीं करेगा। फर्स्ट इज 2, तो 36 2 से डिविजिबल है क्योंकि यूनिट डिजिट 6 है। यूनिट डिजिट अगर 0, 2, 4, 6 या 8 हो तो वो नंबर 2 से डिविजिबल होता है। 2 इसका फैक्टर है। नेक्स्ट इज 8। 8 के टेबल में 36 नहीं आता, एट फोर ज़ार थर्टी टू, एट फाइव ज़ार फोर्टी, तो ये इसका फैक्टर नहीं है। 18 भी है, एटीन टू ज़ार थर्टी सिक्स, फोर नाइन ज़ार थर्टी सिक्स, तो इसमें बी ऑप्शन करेक्ट है। Next is how many hundreds should be added to 99,000 to get 1 lakh. 99,000 में आप कितने हंड्रेड्स ऐड करें कि आपको 1 लाख मिल जाए। तो पहले तो हम देखते हैं 99,000 कितना कम है 1 लाख से। सो 1 लाख माइनस 99,000, 0 0 0, ये होगा 10 9 1। 1000 कम है, 99,000 में आप 1000 ऐड करेंगे तो 1 लाख मिल जाएगा। लेकिन क्वेश्चन ने ये नहीं पूछा है कि कौन सा नंबर आप ऐड करें, उसने पूछा है हाउ मेनी हंड्रेड्स, कितने हंड्रेड्स आप ऐड करें कि 99,000 मिल जाए। अभी 1000 में कितने हंड्रेड्स होते हैं? 1000 डिवाइडेड बाई 100 इज 10। 100 के 10 नोट्स मिलके 1000 बनाएगा, यानी कि 10 हंड्रेड्स ऐड करने से 99,000 1 लाख बन जाएगा। डी ऑप्शन करेक्ट है। पहले आपको नंबर फाइंड करना है कि कौन सा वो नंबर है जिसको ऐड करने से जो नंबर है वो नेक्स्ट नंबर बनेगा। उसके बाद कितने हंड्रेड्स टेंस, अगर वो पूछता कितने टेंस हम ऐड करें तो 1000 हमें ऐड करना है, 1000 को हम डिवाइड करते हैं 10 से, 100 टेंस हमें ऐड करने हैं। अगर वो पूछता कितने थाउजेंड्स ऐड करें तो सिर्फ 1000, 1000 divided by 1000 is 1। Okay, नेक्स्ट, नेक्स्ट है how many hundreds should you add to seven hundred to get one thousand. ये आसान है, सेवन हंड्रेड में आप कितने हंड्रेड और ऐड करें कि वन थाउजेंड बन जाए। सेवन हंड्रेड एक और हंड्रेड ऐड करेंगे, एट हंड्रेड एक और हंड्रेड से nine hundred and then one thousand. Three hundred add करने से आप ऐसे भी कर सकते हैं। पहले हम देखते हैं सेवन थाउजेंड, सेवन हंड्रेड कितना कम है वन थाउजेंड से। So one thousand minus seven hundred, zero zero, ten minus seven is three, three hundred. How many hundreds पूछा है तो थ्री हंड्रेड को डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड से, answer is three, three hundreds. C option is correct. Next is the three consecutive numbers just before ninety six are. Ninety six से जस्ट पहले तीन कौन से लगातार नंबर्स हैं? तो नाइन्टी सिक्स से पहले आता है ninety five, ninety four and ninety three, ninety three, ninety four and ninety five, three four five, B option is correct. Next is among these which one is divisible by nine. इनमें से कौन सा नंबर नाइन से डिविजिबल है? तो नाइन का डिविजिबिलिटी टेस्ट है कि सभी नंबर्स का सम भी नाइन से डिविजिबल होना चाहिए। सम देख लेते हैं, six seven eight nine ten, ये तो डिविजिबल नहीं है क्योंकि सम ऑफ डिजिट्स टेन है। सम क्योंकि नाइन से डिविजिबल नहीं है तो नंबर भी नाइन से डिविजिबल नहीं होगा। Next two plus five seven, eight plus four twelve, twelve भी नाइन से डिविजिबल नहीं है तो ये भी नाइन से डिविजिबल नहीं होगा। Six plus four ten, ten plus one eleven, twelve, twelve and six is, uh, eighteen. Eighteen क्योंकि नाइन से डिविजिबल है तो ये नंबर भी नाइन से डिविजिबल होगा। सी ऑप्शन करेक्ट है। इसे और चेक कर लेते हैं, five six seven eight nine ten eleven, यहाँ पर सम इलेवन है। इलेवन क्योंकि नाइन से डिविजिबल नहीं है तो नंबर भी नाइन से डिविजिबल नहीं होगा, इसमें सी ऑप्शन करेक्ट है। Now next is section B, true और फॉल्स, उसके बाद ब्लैंक को फिल करना है, ट्रू और फॉल्स बतानी है statements. Zero is the smallest natural number. Natural numbers हमारे होते हैं one two three four five and so on up to infinity. जब हम होल नंबर्स की बात करते हैं तब जीरो ऐड होता है, zero one two three four. तो स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर कौन सा है? वन। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है, जीरो स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर नहीं है। Next is ten is the greatest whole number. Whole number start होते हैं जीरो से, zero one two three four. Ten के बाद इलेवन आएगा, ट्वेल्व आएगा, उसके बाद भी बहुत सारे नंबर्स हैं अप टू इन्फिनिटी, इन्फिनिटी तक ये जाते हैं। तो लार्जेस्ट ग्रेटेस्ट होल नंबर कौन सा है वो हमें नहीं पता, तो टेन नहीं है, ये भी फॉल्स स्टेटमेंट है। Two is, uh, smallest even prime number. Even number जो टू से डिविजिबल हो, प्राइम जिनके सिर्फ दो फैक्टर्स हो, वन एंड नंबर इटसेल्फ। तो टू बिल्कुल टू से डिविजिबल भी है, यानी कि ये इवन भी है, और इसके दो ही फैक्टर्स हैं, two and one. So two is the only even prime number. अकेला ऐसा नंबर है जो इवन भी है और प्राइम भी है, ये स्टेटमेंट ट्रू है। Next is the Roman numeral of twenty nine is. Twenty nine को रोमन नंबर्स में हम कैसे लिखेंगे? Twenty, ten and ten and then nine.
I X nine, X X I X. Next is 19 plus 23 plus 11, 9. Simple add ही करना है। 1, 3 plus 1 4, 4 plus 9 13, 1 carry 1 2 3 4 and 5, 53. Okay, next. Next is section C, competency based questions. पहला नंबर है, पहला क्वेश्चन है, write the smallest and the greatest 5 digit numbers using the digits 0 2 4 6 8। In digits को यूज़ करके आपको स्मॉलेस्ट और ग्रेटेस्ट 5 डिजिट नंबर लिखना है। Repetition of the digits is not allowed, किसी भी डिजिट को आप रिपीट नहीं कर सकते। So smallest and greatest, greatest 5 digit number, number equal to, जब हम ग्रेटेस्ट कोई भी 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit number लिखते हैं तो सबसे ग्रेटर जो डिजिट है इनमें, सबसे बड़ी जो डिजिट है उसको सबसे पहले लिखते हैं। तो पहले लिखेंगे 8, देन 6, उसके बाद उससे स्मॉलर 6 के बाद आएगा 4, then 2 and 0, 8 6 4 2 0, 86,420। ये ग्रेटेस्ट 5 डिजिट नंबर है जो आप इन डिजिट्स को यूज़ करके बना सकते हैं। Now smallest 5 digit number, digit number is, अब यहाँ पर हमें देखना है स्मॉलेस्ट के लिए ऑपोजिट करते हैं, बिल्कुल जो सबसे छोटा नंबर है उसको सबसे आगे रखते हैं। अब यहाँ पर स्मॉलेस्ट नंबर है 0, लेकिन अगर आपने लिखा 0 2 4 6 8 तो ये सिर्फ 4 डिजिट नंबर रह जाएगा। इस केस में अगर आपको 5 डिजिट नंबर बनाना है, स्मॉलेस्ट 5 डिजिट, और 0 को आप आगे नहीं रख सकते, अदरवाइज वो 4 डिजिट नंबर हो जाएगा, नंबर के पहले 0 की कोई वैल्यू नहीं होती है। तो इस केस में हम फर्स्ट और सेकंड डिजिट्स को इंटरचेंज कर देते हैं, 2 आगे आ जाएगा, 0 पीछे चला जाएगा, ये होगा 20468, 20,468। ये आंसर है, answer number 13। Next, next is round the given numbers to the nearest tens. Round off करना है आपको इन नंबर्स को नियरेस्ट 10 में। इसका क्या मतलब है, जैसे 48 है तो टेंस डिजिट के अकॉर्डिंग अगर हम देखें ये 40 और 50 के बीच में है नंबर। अब ये किसके ज़्यादा क्लोजर है, 40 के या फिर 50 के? 48 50 के ज़्यादा पास में है क्योंकि इसके बाद एक ही नंबर है। और 48, 48 और 40 से पहले यहाँ पर 7 नंबर्स होंगे, 41, 42, 3, 4, 5, 6 एंड 7। तो कहने का मतलब है जब आप इसको राउंड ऑफ करेंगे तो 48 को आप राउंड ऑफ करेंगे 50 के। और इसके लिए रूल ये है, अगर आपको नियरेस्ट टेंस करना है, टेंस डिजिट आप देखें और टेंस डिजिट के नेक्स्ट जो डिजिट है अगर वो 0, 1, 2, 3 या फिर 4 है तो ये नंबर एज इट इज़ रहता है 4 और इसके बाद के सभी नंबर 0 हो जाएंगे। अगर ये होता 42, इसको आपको नियरेस्ट 10 राउंड ऑफ करना होता, तो क्योंकि बाद में 2 है फाइव से छोटा नंबर है तो आप फोर को एज इट इज़ रखेंगे, ये नंबर फिर इंक्रीज नहीं होगा और बाद में ज़ीरो हो जाएगा, फोर्टी हो जाएगा। लेकिन अगर ये नंबर फाइव सिक्स सेवन एट या फिर नाइन है, फाइव या फिर उससे ग्रेटर नंबर है, तो ये वाला जो नंबर है टेंस वाला, ये एक इंक्रीज हो जाता है। अगर ये फोर्टी एट है जैसे कि इस केस में है, तो एट क्योंकि फाइव से ग्रेटर नंबर है तो फोर को आप बना देंगे फाइव और एट हो जाएगा ज़ीरो, फिर ये नंबर इसको एक इंक्रीज कर देता है, तब ये हो जाएगा फिफ्टी। ओके, सो इसका ए पार्ट है answer number fourteen, part A forty eight, round off करेंगे नियरेस्ट टेन, ये होगा fifty. Next is fifty nine, tens nearest ten करना है आपको, सो टेंथ प्लेस पर है, टेंस प्लेस पर है फाइव, नेक्स्ट नंबर है नाइन, नाइन क्योंकि फाइव से ग्रेटर है तो ये फाइव को सिक्स बना देगा और नाइन ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा sixty. Next is sixty four, nearest ten करना है, टेंस प्लेस पर है सिक्स, लेकिन सिक्स के नेक्स्ट फोर है तो फोर इसको एक इंक्रीज नहीं कर सकता, सिक्स सिक्स ही रहेगा और फोर ज़ीरो हो जाएगा। सिक्सटी फोर नियरेस्ट टेन होगा sixty. Next is two hundred and fifteen, nearest ten करना है तो वन को आपको देखना है वन इंक्रीज होगा या नहीं, वो कौन डिसाइड करेगा उसका नेक्स्ट नंबर। नेक्स्ट क्योंकि फाइव है, जब फाइव या फिर उससे ग्रेटेस्ट ग्रेटर कोई नंबर हो तो फिर ये तो ज़ीरो होगा ही, लेकिन ये इसको एक इंक्रीज कर देता है टेंस प्लेस वाले नंबर को, तो ये हो जाएगा टू, वन इंक्रीज होगा, उसमें प्लस वन आप करेंगे तो ये भी टू हो जाएगा and zero, two hundred and twenty. Okay, nearest ten, nearest hundreds, nearest thousands, for example एक क्वेश्चन आपको गिवन है सेवन थ्री फाइव नाइन फोर, इसको कहा जाए नियरेस्ट थाउजेंड, आप, अ, इसके बाद मान लीजिए सेवन भी है, नियरेस्ट थाउजेंड इसको राउंड ऑफ करिए तो थाउजेंड्स प्लेस पर देखो कौन सा नंबर है, वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, ये नंबर है। अब ये तो कंफर्म है कि इसके बाद के सभी नंबर ज़ीरो होंगे, इस नंबर का क्या होगा ये डिसाइड करेगा इसका नेक्स्ट नंबर। नेक्स्ट नंबर क्योंकि फाइव से ग्रेटर है, नाइन है, तो वो इसको एक इंक्रीज कर देगा, फाइव क्या बन जाएगा सिक्स, और बाद के सभी नंबर होंगे ज़ीरो, आगे वाले नंबर एज इट इज़ रहेंगे। तो seven lakh thirty five thousand nine forty seven nearest thousands, ये हो जाएगा seven lakh thirty six thousand. Okay, next, next is, uh, find the product of greatest three digit numbers and smallest two digit number. Answer number fifteen, greatest three digit number होता कौन सा है? Three digit number is nine nine nine, nine hundred and ninety nine, क्योंकि इसके बाद जो नेक्स्ट नंबर होगा वो वन थाउजेंड होगा, जो कि फोर डिजिट नंबर है। And smallest two digit number, smallest two digit number, two digit number start कहाँ से होते हैं? टेन से, one two three four five six चलता रहता है सिंगल डिजिट में। जैसे ही नाइन आएगा ये भी वन डिजिट नंबर है, इसके बाद पहला जो टू डिजिट नंबर आता है दैट इज टेन, तो ये स्मॉलेस्ट टू डिजिट नंबर है टेन। आपको इनकी प्रोडक्ट फाइंड करनी है, इनको मल्टीप्लाई करना है, so product is nine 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 into ten, nine thousand nine hundred and ninety, ये आंसर है। Next answer number sixteen, Eighteen plus flower bracket one plus round bracket five minus three close into five bracket close. तो इस केस में हम स्टार्ट करते हैं जो राउंड ब्रैकेट है उससे, उसको पहले सॉल्व करेंगे, फिर फ्लावर ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर इसके बाद अगर स्क्वायर ब्रैकेट होता हम उसको सॉल्व करते हैं। तो यानी कि पहले फाइव माइनस थ्री हमें करना है, एटीन प्लस ये एज इट इज़ रहेगा, one plus five minus three is two, तो यहाँ पर आप लिखेंगे टू, ब्रैकेट सॉल्व हो गया, अब ब्रैकेट नहीं लगाना है, इंटू फाइव ब्रैकेट क्लोज। अब इस ब्रैकेट को सॉल्व करना है, लेकिन यहाँ पर भी दो तीन ऑपरेशंस हैं, एडिशन भी है, मल्टीप्लिकेशन भी है, तो यहाँ पर रूल लगेगा बोर्ड मास का। बोर्ड मास क्या कहते हैं, पहले ब्रैकेट सॉल्व करना है of division, multiplication, addition and subtraction. तो डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन में पहले मल्टीप्लिकेशन होता है, बाद में एडिशन होता है। तो पहले आप टू इंटू फाइव करेंगे, जो आंसर आएगा उसमें प्लस वन करेंगे, ना कि प्लस करके फिर मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से। ओके, सो एटीन प्लस ब्रैकेट को पहले हम सॉल्व कर रहे हैं, यहाँ पर होगा one plus two into five is ten, close, eighteen plus one plus ten is eleven, bracket solve हो गया eleven. Now eighteen plus eleven is eight plus one nine, one plus one two, twenty nine. Okay, next, next is section D, long and short answers. First is write the predecessor of. Predecessor लिखना है, यानी कि उससे पहला नंबर कौन सा होगा। प्रेडिसेसर लिखने के लिए हम नंबर से माइनस करते हैं वन को। So answer number seventeen, part A, number is ninety four and its predecessor will be ninety four minus one, ninety three. Next B, number है ten thousand, ten thousand and predecessor equal to ten thousand minus one is nine thousand nine hundred and ninety nine. Next is C, number है two zero eight zero nine zero और प्रेडिसेसर होगा two zero eight zero nine zero minus one. तो बाकी सब कुछ एज इट इज़ रहेगा, लास्ट में नाइन्टी है, नाइन्टी माइनस वन हो जाएगा eighty nine. So two zero eight zero and ninety eighty nine. This, uh, ये नंबर था टू लाख एट थाउजेंड नाइन्टी, तो ये हो जाएगा two lakh eight thousand eighty nine. Next is, uh, D, seven six five four three two one, ये नंबर है, तो उसका प्रेडिसेसर होगा seven six five four three two one minus one. Minus one करेंगे यूनिट डिजिट से, वन से वन माइनस होगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि seven six five four three two and zero. Number था seven lakh sixty, sorry, seventy six lakh fifty four thousand three hundred and twenty, इसका प्रेडिसेसर होगा seventy six lakh fifty four thousand three hundred and twenty.
Okay, next next is write all the factors of the following numbers. In numbers के सभी फैक्टर्स लिखने हैं। 18, अ, सबसे पहला पार्ट है 24। फैक्टर यानी कि किन किन की टेबल में 24 आता है, कौन कौन से नंबर 24 को कम्प्लीटली डिवाइड कर देंगे। फैक्टर्स ऑफ 24, सबसे पहले तो 1 सबका फैक्टर होता है क्योंकि सभी नंबर्स को डिवाइड कर देता है। नेक्स्ट 1 के बाद 2 की टेबल में 24 आएगा क्योंकि लास्ट में 4 है, 2 से भी डिविजिबल होगा। देन 3, 3 से भी हो जाएगा क्योंकि 4 प्लस 2 6 होता है। जो नंबर, अ, जिन नंबर्स का सम 3 से डिविजिबल, डिविजिबल हो वो नंबर भी 3 से डिविजिबल होते हैं। ऐसे भी 3 एट ज़ार twenty four, so 3 4 six ज़ार ट्वेंटी फोर, 5 से नहीं होगा, 6 फोर ज़ार ट्वेंटी फोर। देन 3 से डिवाइड हुआ था, 3 कितने ज़ार, अ, ट्वेंटी फोर थे, 3 एट ज़ार ट्वेंटी फोर, तो 8 की टेबल में भी आएगा, 8 थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर। देन 2 कितने टू ज़ार ट्वेंटी फोर थे, ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर एंड कितने वंस ट्वेंटी फोर। ये इसके फैक्टर्स हैं, 1 2 3 4 6 8 12 and 24। Next B is factors of, factors of 15। 1 से डिविजिबल होगा 15, 2 से नहीं होगा क्योंकि 2 सेवन ज़ार फोर्टीन, देन 2 एट ज़ार सिक्सटीन। 15 उसके टेबल में नहीं आता, 3 फाइव ज़ार फिफ्टीन, 4 से नहीं जाएगा, 5 थ्री ज़ार fifteen and then directly 15, 1 3 5 and 15। Next, next is using divisibility test determine which of the following numbers are divisible by 11। Divisibility test आपको करना है नंबर्स का, किनमें से कौन से नंबर्स एग्जैक्टली डिविजिबल होंगे 11 से। 11 का डिविजिबिलिटी टेस्ट क्या है? सबसे पहले आप जो डिजिट्स इवन प्लेसेस पर है और जो ऑड प्लेसेस पर है उनका सम फाइंड करते हैं अलग-अलग। जैसे ये फर्स्ट डिजिट है, ये थर्ड डिजिट है, ऑड प्लेसेस के डिजिट्स हैं, इन दोनों को आप ऐड करेंगे 5 प्लस 4। उसके बाद जो इवन प्लेसेस वाली है सेकेंड और फोर्थ, 4 प्लस 5, इनको ऐड करेंगे। उसके बाद इन दोनों के सम का डिफरेंस फाइंड करेंगे, दोनों के सम को एक दूसरे से माइनस करेंगे। सम या तो 0 हो या फिर 11 का कोई मल्टीपल हो, सॉरी डिफरेंस, डिफरेंस या तो 0 हो या फिर वो 11 से कम्प्लीटली डिविजिबल हो तो नंबर 11 से डिविजिबल होता है, अदरवाइज नहीं। ओके, तो आप कहेंगे आंसर नंबर 19 पार्ट 1, नंबर है 5 4 4 and 5। So sum of digits at even places. Even places पर कौन कौन से डिजिट्स हैं? 4 एंड 5, सेकेंड डिजिट और फोर्थ डिजिट। सो 4 प्लस 5 equal to 9. Now sum of digits at odd places, यानी कि 1 3 5 7, 7 प्लेस, इन पर कौन से डिजिट्स हैं? इसमें दो ही प्लेसेस हैं, first and third. 5 plus 4, 5 plus 4 is 9. Now इन दोनों का डिफरेंस फाइंड करते हैं अभी। Difference between the two sums, दोनों सम्स के बीच में कितना डिफरेंस है? दोनों ही सम्स 9 है, so 9 minus 9 equal to 0। क्योंकि डिफरेंस 0 है तो ये नंबर 11 से डिविजिबल होगा। डिफरेंस या तो 0 हो या फिर 11 का कोई मल्टीपल हो। So since difference is 0, since difference is 0, so number is divisible by 11. Okay, next, next B part है 10824, नंबर है 10824। Sum of digits, digits at even places, even places के डिजिट्स यानी कि second, fourth and sixth, eighth place. Second place पर है 0, फोर्थ पर है 2, सो 0 प्लस 2 यानी कि 2। Sum of digits at odd places, odd places के डिजिट्स हैं first place, third place and fifth place. 1 plus 8 plus 4 plus 4, uh, 8 plus 4 12, 13, इन दोनों का सम है 13। Now difference between the sums, दोनों सम्स के बीच में डिफरेंस कितना है? 13 minus 2, 13 minus 2 is 11। क्योंकि डिफरेंस 11 है, difference is divisible by 11, so number is also divisible by 11. Since difference is divisible by 11, so number is also divisible by 11. यानी कि ये जो नंबर है 10,824, ये 11 से डिविजिबल होगा। Next is, uh, 71,38,965. So number is 7138965. Sum of digits at even places, even places के डिजिट्स यानी कि second, fourth and sixth. 1 8 plus 6, 1 plus 8 plus 6, 8 plus 1 9 plus 6 is 15. Sum है 15. Now sum of digits at Odd places, odd places के डिजिट्स हैं। First place 7, 3, 9 and 5. 7, 3, 9 and 5. 7 plus 3 10, 10 plus 9 19, plus 5 is 24. 24. Now difference between sums equal to, ये सम है 15, ये है 24, 24 से माइनस करेंगे 15 को, 24 माइनस 15 is 9. 9 क्योंकि 11 से डिविजिबल नहीं है, since difference is not divisible by 11, so number is also not divisible by 11. Since difference is not divisible by 11, so number is also not divisible by 11. Okay, next. Next is insert commas suitably and write the names according to Indian system of numeration. Commas insert करने हैं और Indian system of numeration के अकॉर्डिंग इन नंबर के नंबर नेम लिखने हैं। First is 87, A part, answer number 20, 87595762. Last से हम स्टार्ट करते हैं कॉमास इंसर्ट करना। इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन में पहले 3 डिजिट्स के बाद कॉमा प्लेस करते हैं, उसके बाद आफ्टर एवरी 2 डिजिट्स। इंटरनेशनल में हर 3 डिजिट के बाद ही करते हैं। तो ये नंबर क्या होगा? Ones, tens, hundreds, thousands, ten thousands, lakh, 10 lakh, crores. 8 crore, नाम भी लिखना है, 8 करोड़ 75,000, 75,000, सॉरी 75 लाख, 75 लाख या L A C lakh, 95,000, 95,000, 762, 762, okay, eight lakh, eight crore seventy five lakh ninety five thousand seven hundred and sixty two. Next, next is 8546283, commas insert करने हैं। तो ये है 85 lakh forty six thousand two hundred and eighty three, eighty five lakh forty six thousand two hundred and eighty three. Okay, next next is find the product using suitable properties. Product find करनी है लेकिन डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं करना, सूटेबल प्रॉपर्टी आप यूज़ करेंगे तब प्रोडक्ट फाइंड करेंगे। सो ट्वेंटी फर्स्ट का part A, seven thirty eight into one hundred and three. So seven thirty eight into hundred, hundred and three को हम लिखेंगे वन हंड्रेड प्लस थ्री। इसको ब्रेक कर दिया। अभी इसमें, अ, divisibility, sorry, law of distribution, distribution law के अकॉर्डिंग, क्योंकि ब्रैकेट में हंड्रेड प्लस थ्री है तो ये मल्टीप्लिकेशन डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी ओवर एडिशन। तो सेवन थर्टी एट मल्टीप्लाई होगा हंड्रेड से एंड देन थ्री से, और फिर दोनों का सम होगा। तो इसको हम लिखेंगे seven thirty eight into hundred plus seven thirty eight into three. Into hundred करेंगे तो दो जीरोज़ एक्स्ट्रा लगेंगी। Seven three eight double zero plus eight three ज़ार twenty four, two carry, three three ज़ार nine, ten eleven, one carry, seven three ज़ार twenty one plus one twenty two. अब ऐड कर देंगे दोनों को, zero plus four is zero, one plus zero is one, two plus eight ten zero one carry, three two five one six seven. Answer is seventy six thousand and fourteen. Okay, तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई ना करके जो नंबर है अगर वो हंड्रेड के पास है, हंड्रेड से छोटा भी हो सकता है, अगर ये नाइन्टी सिक्स होता तब हम इसको लिखते हैं हंड्रेड माइनस फोर, या फिर वन हंड्रेड एंड थ्री है तो हंड्रेड एंड प्लस थ्री, और फिर इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं ओवर एडिशन। पहले हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे सेवन थर्टी एट को, फिर थ्री से, और दोनों के सम को, अ, दोनों की जो प्रोडक्ट है उसको ऐड कर देंगे। Next is eight fifty four, same उसी टाइप का क्वेश्चन है। बहुत डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे गए हैं पूरे ही Question Paper में, जो लास्ट ईयर का पेपर, और बहुत ईजी भी है। इंटू वन हंड्रेड एंड टू, तो eight fifty four into one zero two को हम लिखेंगे वन हंड्रेड प्लस टू, तो eight fifty four into one hundred and then plus eight fifty two into two, sorry eight fifty four into two. One hundred से मल्टीप्लाई करेंगे, दो जीरोज ऐड होंगी, five eight four double zero, यहाँ पर two four ज़ार एट, टू फाइव ज़ार ten zero one carry, eight to ज़ार सिक्सटीन प्लस वन सेवनटीन। अभी ऐड करेंगे, zero plus eight is eight, zero plus zero is zero, seven plus four is eleven, one, five plus one six plus one is seven and then eight, eighty seven thousand one hundred and eight. Next, next is find the H C F of the following numbers. Numbers के एच सी एफ फाइंड करने हैं। सो प्राइम फैक्टर्स करते हैं पहले। नंबर्स हैं eighteen and forty eight. Prime factors two से देखेंगे पहले, टू से देन थ्री से, प्राइम नंबर से कि ये डिविजिबल है या नहीं। Two nine are eighteen, then three three are nine, three one is three. Eighteen के फैक्टर्स हैं two into three into three. Forty eight के two two ज़ार फोर, फोर ज़ार एट, टू वन is two, to ज़ार फोर, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू थ्री ज़ार सिक्स, थ्री वन इज थ्री। और फोर्टी एट के फैक्टर्स हैं two into two into two into two into three.
Now HCF में हम कॉमन फैक्टर्स देखते हैं कि कौन से नंबर्स कॉमन है दोनों में। एक तो टू कॉमन है, उसके बाद यहाँ पर और भी बहुत सारे टू है लेकिन एटीन के फैक्टर में नहीं है। देन थ्री कॉमन है, यहाँ पर दो बार तीन है लेकिन यहाँ पर एक ही बार है, एक बार टू और एक बार थ्री कॉमन है। सो इनकी जो प्रोडक्ट है two into three which is six, वो होगा हमारा H C F. Next B part is thirty and forty two. So thirty के फैक्टर्स एंड देन फोर्टी टू के factors. Two fifteen two ज़ार thirty, then three five ज़ार fifteen, five ones is five, two two ज़ार four one, then three seven ज़ार twenty one, seven ones is seven. So thirty के फैक्टर्स हैं two into three into five, then forty two, two into three into seven, तो एच सी एफ होगा कॉमन, अ, जो फैक्टर्स हैं टू एंड थ्री, इनका भी सिक्स है, three two ज़ार six, H C F is six. Okay, that's all students. Question paper बहुत ही ईजी है, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं। बाकी इस बार का सैम्पल पेपर देखेंगे कि कैसा आता है। Okay, thank you so much for watching.